आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 296 टू 305। सबसे पहले तो हम आपके बहुत आभारी हैं कि आप हमसे प्रश्न पूछ रहे हैं और हमें मौका दे रहे हैं आपके क्वेश्चनों का आंसर करने के लिए। हम समझ सकते हैं जो लोग नए हैं स्टॉक मार्केट में उनको गाइडेंस की जरूरत होती है and we are more than happy to provide you any guidance what you need. आप अपने क्वेश्चन आने दीजिए और हम बहुत आभारी हैं कि हम इस क्वेश्चन सीरीज को अभी 300 तक पहुंचा चुके हैं और हमारी उम्मीद है कि हम बहुत जल्द इसको 4 डिजिट तक भी पहुंचा देंगे अगर आपका प्रेम और स्नेह बना रहा। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं। प्राइमरीली हम लोग बात करेंगे Future Group के बारे में और एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आया है गोल्ड के इन जनरल स्टॉक मार्केट के इंपैक्ट के बारे में, उसका भी डिस्कशन करेंगे यहाँ पे। इसके अलावा कुछ कमेंट्स ऐसे हैं जो कि इंडिविजुअल स्टॉक के बारे में ज्यादा पूछे गए हैं, टाइम कम होने की वजह से उनका हम इंडिविजुअल वीडियो बनाएंगे तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 296 पूछा गया है अरविंद जैन जी के द्वारा। इनका प्रश्न है, if gold price down when Muthoot share price reaction गिरेगा या क्या होगा? तो इनका प्रश्न बहुत सीधा है, जब भी गोल्ड प्राइस का भाव नीचे गिरेगा तो मुथूट share price पर क्या रिएक्शन होगा? तो अरविंद जी इसको दो तरह से समझाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अगर हम गोल्ड का बात करें मार्केट में इंपैक्ट, तो gold has a different impact in stock market in general. Gold का प्राइस जब ऊपर जाता है तो इसका मतलब समझा जाता है कि लोग बाग जो हैं सेफ हेवन को सर्च कर रहे हैं, सेफ हार्बर को सर्च कर रहे हैं, इसलिए गोल्ड में इन्वेस्ट हो रहा है और स्टॉक मार्केट से पैसा निकल जाता है। उस टाइम पर ज्यादातर स्टॉक के भाव गिरते हैं। तो गोल्ड का एक इन्वर्स रिलेशनशिप कह सकते हैं, जब शेयर का भाव गिरेगा तो गोल्ड का भाव बढ़ेगा और वाइस वर्सा, जब गोल्ड का भाव बढ़ेगा तो शेयर का भाव गिरेगा। इसको अगर इस तरह से भी देखा जाए कि अब हम बात करेंगे स्पेसिफिकली मुथूट फाइनेंस के बारे में। मुथूट फाइनेंस का अगर देखा जाए, जब गोल्ड का भाव गिर जाता है तो जो उनके पास असेट है, जिनकी उन्होंने, जिनके अगेंस्ट उन्होंने लोन दिया है, वो कम हो जाएंगे, तो उनकी प्रॉफिटेबिलिटी उसके अकॉर्डिंगली थोड़ी सी कम हो जाएगी। तो यो, ये एक उनके एसेट कम होने की वजह से बैलेंस शीट थोड़ी सी डिसबैलेंस होगी, जिसकी वजह से उनका share price नीचे चला जाएगा। तो यहां पर जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस नीचे जाएगा वैसे वैसे इनके एसेट्स नीचे होते जाएंगे, उसी हिसाब से इनका प्राइस भी नीचे जाएगा। तो ये चीज ध्यान रखने वाली बात है। मुथूट फाइनेंस का इन पर्टिकुलर अगर गोल्ड प्राइस नीचे जाता है तो उनके एसेट कम होने की वजह से प्राइस नीचे जाना चाहिए, ये हमारे हिसाब से इक्वेशन है। बट स्टॉक मार्केट सिर्फ एक ही चीज को नहीं देखता है, इन जनरल लोग बाग कितने बुलिश है उस कंपनी में उस टाइम पर, उसका भी फर्क पड़ता है। तो ओवरऑल मार्केट में जैसा मार्केट सिचुएशन था उसके बेसिस पर भी फर्क पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 297 पूछा गया है निंजू कौशिक जी के द्वारा। इनका क्वेश्चन है, sir what should be the next level for future retail to deploy more amount according to you? Ninju ji आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। देखिए हम अपनी पोजीशन क्लियर करना चाहते हैं। सबसे पहले हमने आपको बताया हुआ है कि हमने अपना पोर्टफोलियो को इंक्रीज किया था और वहां पर हमने 50% एडिशनल कैपिटल अरेंज की थी और वहां पे हमने 50% में अपना ओवरऑल पोर्टफोलियो को इंक्रीज करके Future group में हमने 5% की होल्डिंग रखी है Future Retail के थ्रू। तो और उसको अरेंज करने के लिए हमें अपना ट्रेडिंग पोर्टफोलियो को कम करना पड़ा था। हमारा ट्रेडिंग पोर्टफोलियो जनरली 20% रहता है, उसको हमने कम करके 10% किया था और अपना प्रॉफिट पूरा का पूरा क्वार्टर का उधर शिफ्ट कर दिया था। तो ये एक स्ट्रेटेजी थी हमारी जिसके थ्रू हम इस तरह की सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं। अगर आप ये इन जनरल क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो डेफिनेटली हम एक चीज यहां पर क्लियर करना चाहेंगे, it depends on your 5% allocation. अगर आप के पास 5% से कम एलोकेशन है तो निंजू जी हम यहां पर रिक्वेस्ट करेंगे कि आप कोई लेवल का इंतजार मत कीजिए, क्योंकि नहीं मालूम है, सब लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्राइस नीचे जाएगा, बट जब एक बार सीसीआई की या हाई कोर्ट की, इंडियन हाई कोर्ट की पॉजिटिव न्यूज आ जाती है जिन्होंने अमेजन का केस को वॉइड कर दिया है, अगर ऐसा न्यूज आता है तो फिर ये स्टॉक हाथ नहीं आएगा। तो बेटर है कि आप अपना ग्रेजुअल मैनर में एलोकेशन कर सकें अगर आप यहाँ पर एडिशनल एलोकेशन की बात कर रहे हैं। अगर आप हमारे स्पेसिफिक स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं, we do not wish to deploy as of now even the price goes at 60। ये हमारी स्ट्रेटजी है। हम at this point in time we are heavy on cash and we want to remain heavy on cash. हमारा पोर्टफोलियो का करीब 35% अभी कैश में है और there is a reason for that. इसकी वजह से हमने अभी भी यहां पर अपना डिप्लॉयमेंट नहीं करना चाहते हैं even the price falls to 60%। Please consult your financial before investing in trading. Next question 298 का मनीष वर्मा जी का प्रश्न है। वर्मा जी नमस्कार, thanks for the nice video, you are welcome. May I ask your question on TDS for the dividends? I understand if it is more than 5K TDS, 7.5% will be deducted. तो आप मनीष जी पहले ये बताइए, अगर आप इंडिया से बाहर हैं, एनआरआई स्टेटस में हैं, तब आपके ऊपर टैक्स एप्लीकेबल होगा। तो शायद जो आपकी इंफॉर्मेशन है उसको दो हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा। आपने हमें ये नहीं बताया कि आप इंडिया के रेजिडेंट हैं या फिर नॉन इंडियन रेजिडेंट है at this point in time. तो अगर आप सिंपल बात करें, अगर आप इंडिया के रेजिडेंट हैं, you do not need to consider this earning for filing. 20K is a very small amount dividend के रेफरेंस में देखा जाए। अगर आप as a Indian tax file करते हैं किसी फाइनेंशियल ईयर में, अप टू 10 लाख का आपका डिविडेंड टैक्स फ्री रहेगा। तो इस बात का ध्यान रखिए। बट अगर आप नॉन रेजिडेंस हैं तो उसके लिए डिफरेंट रूल है, क्योंकि आपने आईटीआर के बात किया, हम अज्यूम कर रहे हैं कि यहाँ पर आप रेजिडेंस है, इसलिए क्वेश्चन पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन 299 का किरण कुमार पटेल जी का प्रश्न है। Hi, this is Kiran from New Jersey. Kiran ji बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे वीडियो देख रहे हैं और कमेंट पूछ रहे हैं, अपने क्वेश्चन पूछ रहे हैं। What will happen if high court put a stay based on SIAC decision? तो देखिए दो चीजें हो सकती हैं यहाँ पर। अच्छा क्वेश्चन है और पॉसिबिलिटी हम हर चीज को ये नहीं कह सकते स्टॉक मार्केट में ये कभी नहीं होगा, क्योंकि जब भी ऐसा होता है तो चांसेस होती हैं कि मार्केट में वैस, मार्केट वैसा ही करता है। कोई कहता है मार्केट कभी नीचे नहीं गिरेगा तो मार्केट गिर सकता है, कभी कहता है कि मार्केट ऊपर नहीं जा सकता यहाँ पर, तो मार्केट सबको सरप्राइज करके ऊपर चला जाता है।
तो अगर हम इसको देखें हमारे हिसाब से, अगर हाई कोर्ट, दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, हाई कोर्ट रूलिंग दे दे अमेजन के फेवर में कि ये एज पर इंडियन लॉ है, आप go ahead with the deal, तो डील विल प्रोग्रेस। अदरवाइज अगर डील के ऊपर होल्ड कर देता है हाई कोर्ट, जैसे हमें उम्मीद कम है उसकी, हम ये नहीं करें कि नहीं हो सकता है, पर हमारे हिसाब से उसकी उम्मीद बहुत कम है, तो deal will be put on hold. ये आपको समझना चाहिए क्लियर कट। अगर दिल्ली हाई कोर्ट उसको स्टे कर देगा तो फिर आगे सुप्रीम कोर्ट को लेके जा सकते हैं और उसको वहां से कर सकते हैं इस काम को। बट हमारे हमारे उम्मीद के मुताबिक दिल्ली हाई कोर्ट में फास्ट ट्रैक से केस जाएगा और 10 दिन के अंदर इसका रिजल्ट आने की उम्मीद है। एटलीस्ट इंटरिम ऑर्डर वो 10 दिन के अंदर इसको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये आपके लिए हमारे पास मैसेज है। जैसे जैसे अपडेट होता रहेगा वैसे वैसे हम आपको बताते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 300, निखिल लिंगम जी का प्रश्न है, ये सब चलता ही रहेगा, डील कब होगी, कंपनी सेटल कब होगी, प्रॉफिट कब बनेगा? तो निखिल जी आपने सही प्रश्न पूछा और I am I am like your frankness. सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आपको क्वेश्चन बहुत सही तरह से आपने पूछा है, कोई गोलमोल नहीं, कोई घुमाने की बात नहीं है, सीधा पूछा है, क्योंकि आपको यहां पर क्या मतलब है, आप यहां पर एज ए इन्वेस्टर हैं, आपने अपना जमा पूंजी उसमें लगाया है, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कब आएगी। बहुत सही क्वेश्चन है। इसका हम आंसर इस तरह से करेंगे कि जो हमारा पोर्टफोलियो हम उसके बेसिस पर बता रहे हैं, हमारा पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंगली हमारी उम्मीद यह है जब सीसीआई का अप्रूवल आ जाएगा विद इन वन वीक हमारे एवरेज प्राइस के ऊपर हो जाएगा इसका price. That is our expectation. और हमारा एवरेज प्राइस अगर आपको नहीं मालूम है तो हम बता रहे हैं we are holding our position at 97। तो हमारी उम्मीद यह है कि सीसीआई के अप्रूवल आने के विद इन वन वीक ये प्राइस ट्रिपल डिजिट हो जाना चाहिए। और अब हमें ये नहीं मालूम है आपका एवरेज प्राइस कितना है, बट थोड़े टाइम के बाद आपका प्राइस भी अगर 100 से ऊपर है तो वो लेवल भी क्रॉस हो जाना चाहिए हमारे हिसाब से। जैसे जैसे नेक्स्ट स्टेज अप्रूवल आएंगे वैसे वैसे इसका नेक्स्ट स्टेज चलता चला जाएगा। Wealth creation is a long process. अगर आपको 80% से ज़्यादा आप लोग एलोकेट करेंगे तो दिक्कत होगी। ट्रेडिंग के लिए 20% से ज़्यादा कभी मत एलोकेट कीजिए। और अगर आपको हमारी सर्विस चाहिए इंट्राडे की तो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 301 पूछा गया है माइडेस, माइडेस सोए न्यूट्रिशन। तो I think इनका कोई सरनेम है या फिर इनकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है जिसके थ्रू उन्होंने क्वेश्चन पूछा है। अगर सिंगापुर का समझौता संस्था का फैसला भारत में लागू नहीं होता और फ्यूचर समूह के बारे के बार बार यह कहने बताने के बावजूद अमेजन उस फैसले को लागू करने किसी भी भारतीय न्याय संस्था में नहीं जा गया है, तो फिर उस फैसले को रुकवाने के लिए फ्यूचर समूह दिल्ली उच्च न्यायालय में क्यों गया है? तो देखिए, अब अगर यहां पर Future Group नहीं जाएगा तो ये नेगेटिव इंपैक्ट होगा Future Group के ऊपर। This is our point of view. तो हम अपने अपने व्यू यहां पर इस क्वेश्चन के रेफरेंस में दे रहे हैं। तो Future Group को अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस एसआईएसी केस का निवारण करना होगा और उसका सिंपल तरीका है हाई कोर्ट में जाएं और बताएं कि ये वो संस्था का फैसला यहां लागू नहीं होगा, उनको अपने यहां पे फैसले यहां के करने पड़ेंगे। तो वो they want to play a fair game, which is a fair point from their end कि अगर आप इंडिया में हैं तो इंडिया के रूल के अकॉर्डिंगली आपको काम करना पड़ेगा। Future Group ने क्लियर कट बीएसई और एनएसई को मैसेज भेजा था, जिसका हमने डिटेल में वीडियो भी बनाया था कि ये यहां से इसको नहीं जाने देंगे आराम से। और इनफैक्ट हमारी उम्मीद के accordingly Future Group can even sue them for defamation case also. अगर एक बार इंडियन हाई कोर्ट ने बोल दिया है कि यहां से ये इंडिया के लॉ के अकॉर्डिंगली नहीं है, तो वो उनको सारा का सारा जो फ्यूचर कूपन का शेयर है पूरा का पूरा वापस करना पड़ेगा और साथ ही साथ में ये उनको डिफेमेशन केस, क्योंकि इसकी वैल्यू इरोड हो गई है। आप जब से केस किया है समझिए 82 से शुरू होकर अभी 67 के आसपास, 68 के आसपास चल रहा है, तो वो बहुत बड़ा स्यू केस बना सकते हैं। यूएस में ये सब बहुत चलता है, तो ये उनका ऑब्जेक्टिव हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 302, ये केस कब तक चलेगा? मुझे तो लगता है कि share price 60 तक आएगा। सर जी आपको क्या लगता है? मैंने 200 Future Retail के 88 के एवरेज पर है, क्या करूं? विकास फ्रॉम जलपाईगुड़ी वेस्ट बंगाल। तो विकास जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रश्न पूछने के लिए। और देखिए अभी हमारे हिसाब से सीसीआई का अप्रूवल करंटली प्रोग्रेस चल रहा है वेस्ट बंगाल में ही, तो यहां पर हमारे हिसाब से इसमें वर्स्ट केस सिनेरियो अगर आप ले रहे हैं तो फास्ट ट्रैक 3 मंथ तक कंप्लीट हो जाता है। हमारी सलाह आपके लिए please continue hold. Court case का रिजल्ट बेस्ट केस अगर सिनेरियो देखा जाए तो बहुत जल्दी आना चाहिए, उसके बाद और सीसीआई का अप्रूवल आते के साथ ही विद इन 1 वीक आप प्रॉफिटेबिलिटी हो जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 303 क्वेश्चन पूछा गया सुधीर कुमार जी के द्वारा। Mister Shiv, it is going to be a long judicial battle between Amazon and Biyani. It's not biryani sir, it's Biyani, it may be a typo error, which further result in deteriorating share price of Future Group companies. I am Sudhir Kumar holding 4000 future consumer share at 12 rupees from Amritsar. तो आपका प्राइस थोड़ा सा है हायर एंड पर, डेफिनेटली फ्यूचर कंज्यूमर अभी 7 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आप अगर आपके पास 5% से कम पोर्टफोलियो है तो थोड़ा इसमें एलोकेशन करके अपने प्राइस को कम कर लीजिए। हमारी उम्मीद के मुताबिक ये हाई कोर्ट में जो केस गया है आर्बिट्रेशन के लिए, ये फास्ट ट्रैक के अंदर है और विद इन 10 डेज इसको बेस्ट केस सिनेरियो में इसका रिजल्ट आना चाहिए। वर्स्ट केस सिनेरियो में 3 महीने तक टाइम लग सकता है, बट इंटरिम ऑर्डर हमें लग रहा है कि 10 दिन के अंदर आ जाना चाहिए, जो कि अमेजन के अगेंस्ट होगा, Future Group के फेवर में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 304 क्वेश्चन पूछा गया है रामचंद्र घर घर जले घर जले और घर जले, क्षमा चाहते हैं आपका सरनेम नहीं प्रोनाउंस कर पाए, पर राम जी का प्रश्न है, मैंने एफएससी में 515 शेयर 121 प्राइस के बाय किए हुए हैं, अब क्या करूं? तो रामचंद्र जी आपको सिंपल सलाह है, एफएससी Future Supply Chain या आपके पास कोई भी Future Group है, अगर आपके पास 5% का होल्डिंग है तो उसको कंटिन्यू होल्ड कीजिए, इसका target हमने बताया हुआ है और आपको आने वाले समय में ये बहुत प्रॉफिटेबल रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपना दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक बटन दबाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 305, क्वेश्चन पूछा गया है राजीव शर्मा जी के द्वारा। राजीव जी शायद आपने अपना प्रश्न पहले भी पूछा था, आपकी बेटी बहुत क्यूट है, God bless her, God bless her heart. Sir, have 2500 share of FSC at 120 and 1000 share of future retail at 140. As per your knowledge and experience, क्या मेरा प्राइस आ सकता है एक से दो महीने के अंदर? प्लीज रिप्लाई। तो राजीव जी बहुत सिंपल शब्दों में आंसर करने की कोशिश करेंगे, आपका प्राइस आ जाएगा हमारे हिसाब से, पर टाइम जो आपने पूछा है एग्जैक्टली एक से दो महीने वो हम नहीं कह सकते हैं। हमारे हिसाब से तीन से छह महीने के अंदर target में आपका प्रॉफिटेबिलिटी हो जाना चाहिए। और सीसीआई का अप्रूवल की ट्रिगर होगा इसका, जो कि हमारा एक्सपेक्टेशन है Future Retail का प्राइस सौ रुपए के आसपास हो जाना चाहिए एक हफ्ते के अंदर, और जो आपका लेवल है उस तक जाने के लिए दो से तीन हफ्ते का टाइम लगेगा हमारे हिसाब से सीसीआई अप्रूवल के बाद में, क्योंकि सीसीआई अप्रूवल के बाद में बहुत जल्दी जल्दी टेक ओवर की पॉजिटिव न्यूज आती रहेंगी यहाँ पर। तो ये हमारे हिसाब से इसका टाइमलाइन कह सकते हैं आपका। डायरेक्ट ये नहीं कह सकते एक से दो महीने के अंदर होगा, पर हाँ सीसीआई के अप्रूवल आने के दो से तीन हफ्ते के अंदर आपका प्रॉफिटेबिलिटी हो जाना चाहिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, हम टेलीग्राम चैनल पर भी हैं, चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, और आपके प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली ये चार वीडियो प्रस्तुत हैं हमारे चैनल के चौदह सौ वीडियो में से आप जो चाहें देख सकते हैं। अगर कोई वीडियो पसंद नहीं आए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए। हम लोग थोड़ा अभी यहाँ पर धीरे से वीडियो बना पा रहे हैं, ज़्यादा वीडियो नहीं बना पा रहे जैसे पहले बना रहे थे, क्योंकि हमारा सेल्फ क्वारंटीन चल रहा है अभी। जैसे ही अगले हफ्ते सेल्फ क्वारंटीन खत्म होगा तो हमारी टीम के साथ मिलकर we will try to make more videos for you. जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.